जब कोई व्यक्ति अपने इंद्रियों को प्रसन करना चाहता है तो वास्तों में वह स्रीक्रिष्ण का प्रतिसपर्धी बन जाता है स्रीक्रिष्ण का प्रतिसपर्धी बनना यानि भौतिक वादी बनना हम स्रीक्रिष्ण के प्रतिसपर्धी नहीं बनना चाहते अपितु हम स्री कृष्ण के सेवक बनना चाहते हैं और स्री कृष्ण का सेवक बनना ये सर्वोच्च स्थिती है लेकिन हमारी स्थिती केवल मानसिक नहीं है वो वास्तों में होनी चाहिए और जो व्यक्ति इसका अभ्यास करता है वह सदय फक्ति में सेवा में सनलगन रहता है परम पूचे को पाल कृष्टन गोस्वामे महराज द्वारा